आइए अब हम जानते हैं रासायनिक अभिक्रिया की दर को प्रभावित करने वाले एक और महत्वपूर्ण कारक उत्प्रेरक के बारे में। जैसे कि हम जानते हैं, उत्प्रेरक वे पदार्थ होते हैं जो कि स्वयं में स्थायी रूप से रासायनिक परिवर्तन हुए बिना रासायनिक अभिक्रिया की दर को बढ़ा देते हैं। कई बार हम देखते हैं कि लिखा होता है उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रिया की दर को घटा भी सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पर उत्प्रेरक जो है वह हमेशा अभिक्रिया की दर को बढ़ाता है। जो कम करते हैं उसे हम उत्प्रेरक नहीं बल्कि अवमंदक कहते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि जो रासायनिक अभिक्रिया की दर है वह उत्प्रेरकों के द्वारा उसमें वृद्धि कर दी जाती है। उदाहरण के लिए हम एक अभिक्रिया लेते हैं। हमने देखा है कि जो ऑक्सीजन बनाने की प्रयोगशाला विधि होती है जिसमें हम पोटेशियम क्लोरेट को जब गर्म करते हैं तो इसमें पोटेशियम क्लोराइड बनता है तथा ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है। लेकिन ये जो प्रक्रिया है वह बहुत धीमी गति से होती है। इसके स्थान पर यदि हम यहाँ पर थोड़ी सी मात्रा में मैग्नीज डाइऑक्साइड उत्प्रेरक के रूप में ले लें तो यह अभिक्रिया कई गुना तेजी से होने लगती है और हमें अधिक मात्रा में ऑक्सीजन प्राप्त होती है। तो इस तरह से हम देखें कि जो उत्प्रेरक है अभिक्रिया की दर को बढ़ा देते हैं। उत्प्रेरक ऐसा क्या करते हैं जिससे अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है? इसे हम मध्यवर्ती संकुल सिद्धांत के आधार पर समझ सकते हैं। उत्प्रेरक सर्वप्रथम अभिकारकों के साथ मिलकर एक मध्यवर्ती संकुल का निर्माण करते हैं। ये मध्यवर्ती संकुल बहुत ही क्षणिक होता है, अल्प समय के लिए होता है और जैसे इस मध्यवर्ती संकुल का निर्माण होता है पर्याप्त एक्टिवेशन एनर्जी के साथ, वैसे ही यह सक्रिय मध्यवर्ती संकुल उत्पाद में परिवर्तित हो जाता है तथा जो उत्प्रेरक था वह अपनी पूर्व अवस्था में अलग हो जाता है। इस तरह से हम देखें कि इसे हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। मान लीजिए ये जो ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है, इसमें अभिकारकों की जो ऊर्जा है, जिसे हम इनकी इनिशियल प्रारंभिक ऊर्जा है, ये आपको दिखाई दे रही है। अब इन्हें मध्यवर्ती संकुल बनाने के लिए इन्हें जो पर्याप्त ऊर्जा चाहिए उसे हम सक्रियण ऊर्जा कहते हैं, या कह लें हम टोटल जो ऊर्जा होगी, है ना, जो अभिकारकों के अणुओं के पास होनी चाहिए उसे हम देहली ऊर्जा कहते हैं, जो आपको नीचे से लेकर इस पीक तक दिखाई दे रही है। अब यहाँ पर कुछ ऊर्जा, इनिशियल एनर्जी तो अभिकारकों के पास है, उन्हें इस पीक तक पहुँचने के लिए, इस ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए जो अंतर है वो ऊर्जा प्राप्त करनी है, उस ऊर्जा को हम सक्रियण ऊर्जा कहते हैं, जिसे हम ई ए के द्वारा डोनट करते हैं।
तो इस तरह से हमें सक्रियण ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अब यहाँ पर यदि सक्रियण ऊर्जा पीक जो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है तो बहुत कम अभिकारकों के अणु उस अवस्था तक पहुँच पाते हैं, उस ऊर्जा तक को प्राप्त कर पाते हैं, जिससे बहुत कम मात्रा में उत्पाद मिलते हैं। यानी कि अभिक्रिया की दर जो है वह धीमी होती है जब हमारे पास उत्प्रेरक उपस्थित नहीं है। लेकिन दूसरी ओर यदि हम उस अभिक्रिया में कोई उपयुक्त उत्प्रेरक डाल देते हैं तो उस समय ये जो पीक आपको दिखाई दे रहा है ये नीचे आ जाता है, यानी कि उत्प्रेरक इस सक्रियण ऊर्जा का जो ऊंचाई है उसको कम कर देते हैं, जिससे अधिक से अधिक मात्रा में अभिकारकों के अणु उस एनर्जी बैरियर, ऊर्जा अवरोध को पार कर पाते हैं तथा उत्पाद में परिवर्तित हो पाते हैं, जिससे अभिक्रिया की दर जो है वह तीव्र हो जाती है। तो इस तरह से कहें कि जो उत्प्रेरक हैं अभिक्रिया की दर को ए, को आगे बढ़ाने के लिए, तीव्र करने के लिए एक अल्टरनेटिव पाथ या एक वैकल्पिक पथ बना देते हैं, जिसके द्वारा अभिकारक अधिक संख्या में एक्टिवेशन एनर्जी या ऊर्जा बैरियर को पार कर पाते हैं तथा उत्पाद में परिवर्तित हो पाते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि उत्प्रेरक जो है अभिक्रिया की दर को एक को प्रभावित करने का कार्य करते हैं। यदि हम उत्प्रेरकों की विशेषता देखें तो पहले ही हम जानते हैं कि ये रासायनिक रूप से अस्थायी रूप से तो परिवर्तित होते हैं क्योंकि ये माध्यमिक संकुल बनाते हैं, लेकिन अभिक्रिया के पश्चात यह पुनः शुद्ध अवस्था में हमें भारात्मक दृष्टि से या रासायनिक दृष्टि से अपरिवर्तित प्राप्त हो जाते हैं। दूसरा हम देख रहे हैं कि जो उत्प्रेरक हैं उनकी बहुत ही सूक्ष्म मात्रा अभिक्रिया की दर को बढ़ाने के लिए आवश्यक होती है। इसके अलावा हम देखें कि जो उत्प्रेरक हैं इनकी क्रिया करने की एक विशेषता होती है, जैसे कि ये अभिक्रिया की जो गिब्स फ्री एनर्जी है उसमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं करते हैं। साथ ही ये केवल स्वतः उत्प्रेरित अभिक्रियाओं जो स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस होती हैं उनको ही उत्प्रेरित करते हैं। साथ ही ये जो साम्य, साम्य स्थिरांक है, है ना, जब अभिक्रिया आगे बढ़ रही होती है तो साम्य स्थिरांक के मान में परिवर्तन नहीं करते हैं, लेकिन चूंकि ये अभिक्रिया की दर को बढ़ा देते हैं इसलिए साम्यावस्था जल्दी प्राप्त हो जाती है। साथ ही ये अग्र एवं पश्च दोनों अभिक्रिया को समान रूप से उत्प्रेरित करते हैं और यह भी कारण होता है कि साम्यावस्था बहुत शीघ्रता से स्थापित हो जाती है। तो इस तरह से हम देखें कि उत्प्रेरक भिन्न-भिन्न प्रकार से अभिक्रिया की दर को बढ़ाने का कार्य करते हैं।
चलिए अब हम जानते हैं रासायनिक अभिक्रिया से संबंधित एक और सिद्धांत जिसे संघट्ट सिद्धांत या कोलिजन थ्योरी कहते हैं। अभी तक हमने जाना कि जो अरहेनियस थ्योरी है वह रासायनिक अभिक्रिया की दर को विस्तार रूप से समझाती है। यह रासायनिक अभिक्रिया की दर पर एक्टिवेशन एनर्जी का, तापमान का तथा उत्प्रेरक का क्या प्रभाव पड़ता है, यह स्पष्ट रूप से हमें समझाती है। लेकिन जब हम अभिक्रिया की क्रियाविधि की बात करते हैं कि वास्तव में अभिक्रिया किस तरह से होती है, अभिकारक के अणु किस तरह से आपस में क्रिया करते हैं और उत्पाद का निर्माण करते हैं, तो इस दृष्टि से हम देखें तो इस क्रियाविधि को समझाने के लिए मैक्स ट्राउट्स तथा विलियम लुईस के द्वारा प्रतिपादित संघट्ट सिद्धांत कोलिजन थ्योरी इसे ज़्यादा अच्छी तरह से स्पष्ट करती है, जिसे इन वैज्ञानिक द्वय ने 1916 से 1918 के बीच प्रस्तुत किया था। यह थ्योरी मानती है कि जो अभिकारक के अणु होते हैं वे ठोस गोलों के रूप में होते हैं तथा ये ठोस गोले जब आपस में कोलिजन करते हैं, संघट्ट करते हैं, जिसके फलस्वरूप उत्पाद का निर्माण होता है। जब ये अभिकारक के अणु आपस में संघट्ट करते हैं तो इनके बीच प्रभावी संघट्ट होना चाहिए, इफेक्टिव कॉलिजन होना चाहिए। और इफेक्टिव कॉलिजन के लिए जरूरी है कि अभिकारकों के पास, अभिकारकों के अणुओं के पास पर्याप्त मात्रा में सक्रियण ऊर्जा हो और साथ ही साथ सक्रियण ऊर्जा होने के साथ ही साथ इनका जो कोलिजन हो रहा है उसमें उस समय उनका अभिविन्यास, उनका ओरिएंटेशन बिल्कुल सही या उचित दिशा में होना चाहिए, तभी उनके द्वारा जो कोलिजन होगा वह प्रभावी होगा और जिसके फलस्वरूप उत्पाद का निर्माण होगा। यहाँ पर हम देखें कि जब अभिकारक के अणु आपस में संघट्ट करते हैं तो किसी अभिकारक के इकाई आयतन में प्रति सेकंड होने वाले संघट्ट की संख्या, कोलिजन की संख्या को हम संघट्ट आवृत्ति कहते हैं। और संघट्ट आवृत्ति का मान जितना ज़्यादा होगा अभिक्रिया की दर उतनी ज़्यादा होती है। मान लीजिए हमारे पास कोई द्विअणुक अभिक्रिया है जिसमें अभिकारक ए अभिकारक बी के साथ क्रिया करके उत्पाद का निर्माण करते हैं। तो इन अभिकारकों के बीच जो अभिक्रिया होगी उसके वेग स्थिरांक को हम संघट्ट थ्योरी के आधार पर, संघट्ट सिद्धांत के आधार पर इस प्रकार लिख सकते हैं।
यहाँ पर जो अभिक्रिया का वेग होगा वो होगा Z A B dot E की power minus E A by R T के। यहाँ पर जो जेड ए बी है वह अभिकारकों के अणुओं के मध्य होने वाले संघट्ट की आवृत्ति है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो संघट्ट आवृत्ति है वह अभिक्रिया वेग के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी कि संघट्ट आवृत्ति जो है वह कोलिजन फ्रिक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी अभिक्रिया का वेग उतना अधिक होगा। साथ ही ये जो फ्रैक्शन आपको दिख रहा है ई की power minus E A by R T, यह उन अभिकारक के अणुओं का अंश है जिनके पास या तो एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर ऊर्जा होती है या फिर उससे अधिक ऊर्जा होती है। तो इस तरह से अभिकारक के अणु जब पर्याप्त मात्रा में संघट्ट करते हैं तो उनकी ऊर्जा में, गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती जाती है और वे उतनी ऊर्जा प्राप्त कर लेते हैं जिसकी मात्रा या तो सक्रियण ऊर्जा के बराबर या फिर उससे अधिक होती है। लेकिन जैसे कि मैंने पहले कहा कि अभिकारकों के द्वारा केवल सक्रियण ऊर्जा प्राप्त कर लेना ही पर्याप्त नहीं है। इनके लिए जब ये आपस में संघट्ट कर रहे हैं तो इनका ओरिएंटेशन होना भी, उचित ओरिएंटेशन होना भी जरूरी है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ए टू अणु बी टू अणु के साथ क्रिया करके उत्पाद बना रहा है। अब यहाँ पर उनके कोलिजन की दो संभावना हो सकती है। यहाँ पर ए के अणु जो है वह आमने सामने यहाँ पर संघट्ट करें, जिससे इनके अधिक मात्रा में इंटरैक्शन होगा क्योंकि इनका सरफेस एरिया यहाँ पर आमने सामने अधिक है। लेकिन यदि ये एक दूसरे के लंबवत संघट्ट करते हैं, कोलिजन करते हैं, तो यहाँ पर आप देखें कि इंटरैक्शन कम होगा और इसके फलस्वरूप उत्पाद के निर्माण होने की संभावना कम रह जाती है। इसे हम एक ऑर्गेनिक कंपाउंड के उदाहरण के द्वारा और अच्छी तरह से समझ सकते हैं। यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं, यहाँ पर मेथिल ब्रोमाइड की क्रिया जब हम क्षार के साथ कराते हैं तो हमें मेथिल अल्कोहल प्राप्त होता है। जब यहाँ पर मेथिल ब्रोमाइड के पर, क्योंकि ये एक न्यूक्लियोफिलिक अभिक्रिया है जिसमें कि हाइड्रोक्साइड आयन जब इस पर अटैक करता है तो यहाँ पर आप देखिए कि जो मेथाइल ब्रोमाइड है उसमें ब्रोमाइड आयन जो है वो अधिक इलेक्ट्रोनेगेटिव है, जिससे इस पर नेगेटिव चार्ज होता है, तो कार्बन पर थोड़ा पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और जब नेगेटिवली चार्ज जो हाइड्रोक्साइड आयन है यहाँ पर इसके साथ अटैक करेगा तो इसमें दो संभावनाएं हो सकती हैं। जब हाइड्रोक्साइड आयन सामने से अटैक कर रहा है तो यहाँ पर ब्रोमाइड आयन सामने है और दोनों में नेगेटिव चार्ज है, और नेगेटिव चार्ज होने की वजह से इनमें रिपल्सन होगा, प्रतिकर्षण होगा, और जिससे हमें उत्पाद मिलने की संभावना कम हो जाएगी या नहीं भी हो जाएगी।
दूसरी ओर यदि हाइड्रोक्साइड आयन यहाँ पर कार्बन की तरफ से पीछे की तरफ से अटैक करता है तो यहाँ पर हम देखें कि चूंकि कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है और हाइड्रोक्साइड आयन पर नेगेटिव चार्ज है और इसलिए यहाँ पर अभिक्रिया होगी, बंध बनेंगे, प्रतिस्थापन अभिक्रिया होगी तथा हाइड्रोक्साइड आयन कार्बन से अटैच हो जाएगा, जबकि ब्रोमाइड आयन क्योंकि एक लिविंग ग्रुप है के रूप में ये बाहर निकल जाएगा और हमें मेथिल अल्कोहल उत्पाद के रूप में प्राप्त हो जाएगा। तो इस तरह से हम देखते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया की क्रियाविधि को जो कोलिजन थ्योरी है बहुत ही स्पष्ट ढंग से बताती है और इसके अनुसार अभिक्रिया, अभिकारकों के बीच अभिक्रिया तभी संभव होगी, उत्पाद तभी बनेंगे जब इनके बीच प्रभावी संघट्ट हो, इफेक्टिव कोलिजन हो। और इफेक्टिव कोलिजन होने के लिए दो चीज़ें आवश्यक हैं, उचित मात्रा में सक्रियण ऊर्जा होनी चाहिए, साथ ही साथ इनका ओरिएंटेशन भी सही दिशा में होना चाहिए। तो इस तरह से हम देखते हैं पूरे अध्याय के अंतर्गत हमने रासायनिक अभिक्रिया की दर को जाना, रासायनिक अभिक्रिया की को प्रभावित करने वाले भिन्न-भिन्न कारकों, सांद्रता, ताप, दाब तथा उत्प्रेरकों का क्या प्रभाव पड़ता है, इसके विषय में अच्छी तरह से जाना, जो कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को समझने के लिए आवश्यक होते हैं।